हेलो दोस्तों, BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज जैसे कि मैंने आपको कल ही बताया था, कल एक वीडियो बनाई थी, ओके, और मैंने बताया था कि क्रैश होते रहेंगे और इन्वेस्टर्स लास्ट में जीत जाएँगे, ओके, कोई डरने वाली बात नहीं है। तो ऐसे ही आज होता हुआ भी नज़र आया। और अगर मैंने एक चीज़ और बताई थी कि एफ आई एस को अगर बेचना होता तो वो इस क्वांटिटी में नहीं बेचते, वो आपको बहुत अच्छी क्वांटिटी में करोड़ों में बेचते हुए नजर आते हैं, करोड़ों in the sense thousand of crore में बेचते हुए नजर आते हैं, हंड्रेड ऑफ करोड़ की जगह। तो ये थोड़ी सी बस प्रॉफिट बुकिंग थी जो कि एक डराने के लिए थी और अच्छे अच्छे शेयर्स पॉकेट से निकलवाने की थी, तो वही सब चीज़ थी। बट एक आज एक पर्टिकुलर अच्छे शेयर से रिलेटेड बातें करेंगे और वो आपको काफ़ी नीचे मिल रहा है, तो उसी से रिलेटेड बातें करेंगे, उसके फंडामेंटल FINANCIAL ANALYSIS करेंगे। तो आइडिया, अ, वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, बट बिफोर दैट आपसे हमेशा की तरह यही चाहूँगा कि आप हमारे इस चैनल BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, और अगर आपने ऑलरेडी कर रखा है तो दूसरे लोगों के साथ भी शेयर कर दीजिए और ला-, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको नीचे दो लिंक दे रखे हैं, एक फ्री में आपका डीमैट अकाउंट ओपन होने के लिए, जो कि आपका फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा। किसके साथ आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा? एंजल ब्रोकिंग के साथ, जो कि सबसे बेहतरीन है और बहुत सारी आपको सुविधा भी दे रहा है। अगर हम बात करें यहाँ पर एक और लिंक है, यहाँ पर श्री राम जी का अयोध्या में मंदिर बन रहा है, तो इस लिंक पे जाएँगे तो इनकी वेबसाइट पे आप सीधे जाके वहाँ पर कुछ भी डोनेट कर सकते हो और एक महत्वपूर्ण काम में उनकी हम, अ, मदद, मंदिर बनाने में मदद कर सकते हो। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो जिस शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं, सबसे पहले हम उसका चार्ट पैटर्न देख लेते हैं। पाँच सौ दस रुपये पे ये शेयर चल रहा है और अगर वन मंथ में बात करें तो लगभग दस परसेंट की यहाँ पर गिरावट हो चुकी है। ओके, अगर इसका फिफ्टी टू वीक हाई भी देखें तो लगभग छः सौ रुपये था, तो दस परसेंट नहीं कहेंगे, लगभग कहेंगे कि ये शेयर आपको, अ, बारह तेरह परसेंट के लगभग गिरता हुआ नजर आया है। और अगर हम इसके यहाँ पर देख लेते हैं, फाइव नाइन्टी फोर इसका फिफ्टी टू वीक हाई था और टू एटी फोर इसका मार्च में चल रहा था। और मैंने इससे पहले भी वीडियो बनाई थी और आपको बताया था जब ये शेयर बहुत नीचे चल रहा था कि ये शेयर अपने सेक्टर का बहुत बेहतरीन शेयर है, तो इसे अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के लिए रख लो तो आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट होता हुआ नजर आएगा। अगर हम यहाँ पर देखें तो fifty two point two two percent की यहाँ पर डिलीवरी बेसिस पर पच्चीस लाख चौर-, पचानवे हज़ार, अ, दो सौ तिरसठ शेयर यहाँ पर डिलीवरी बेसिस पर उठाए गए हैं। कंपनी इन्फॉर्मेशन की बात करें तो देखिए पैंतालीस परसेंट शेयर यहाँ पर प्रमोटर्स के पास है, बाकी पब्लिक के पास है, और इसके देखेंगे कि किस किस के पास कितना है वो आगे चल के। तो अगर यहाँ पर देखते हैं DIVIDEND, तो हर साल कंपनी DIVIDEND देती हुई नजर आ रही है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। और दो हज़ार सत्रह में एक बार यहाँ पर शेयर SPLIT भी हो चुका है, जिस दस का फेस वैल्यू था अब दो का फेस वैल्यू रह चुका है, तो वन रेशो फाइव में आई थिंक यहाँ पर होता हुआ नजर आया है। अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो पैंतालीस, अ, कोई भी शेयर यहाँ पर गिर भी नहीं है प्रमोटर्स का। और अगर हम यहाँ पर फाइनेंशियल्स भी चेक करते हैं जो कि आगे और चेक करने वाले हैं, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट होता हुआ ही नजर आ रहा है, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर ये नजर आ रहा है। इसके अलावा इसका लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न भी देखते हैं ना, तो कंपनी का लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न देखिए 2003 से यहाँ नजर आ रही है और क्या बेहतरीन रिटर्न्स आपको देते हुए कंपनी। देखिए गिरावट तो होती रहेगी, होती होती रहेगी, बट जिस चीज़ में ये कंपनी डील करती है वो चीज़ आपको आगे चल के ही काम आने वाली है और आगे चल के इसका और महत्वपूर्ण बढ़ने वाला है, इसका महत्व बढ़ने वाला है, इंपॉर्टेंस बढ़ने वाली है। तो इस शेयर की तरफ नज़रें बना के रखना है, शेयर काफ़ी बेहतरीन है। फाइव ईयर्स का चार्ट पैटर्न भी देख लीजिए, बहुत अच्छा आपको रिटर्न। सौ रुपये का शेयर चलता था, आज पाँच सौ रुपये का है। और आफ्टर SPLIT, ओके SPLIT होने के बावजूद अगर यहाँ पर देखें वन ईयर का चार्ट पैटर्न तो भी देखिए यहाँ पर ये था, फिर इसके बाद यहाँ पर गिरा शेयर, ओके तीन सौ चार रुपये पे आया और फिर इसके बाद फिर गिरा यहाँ पर, फिर मैंने यहाँ पर के लगभग आपको वीडियो बताई थी और मैंने भी यहाँ के लगभग थोड़ी बहुत क्वांटिटी खरीदी थी और अच्छा खासे प्रॉफिट पे आज बैठे हुए हैं। तो आज दोबारा ये शेयर लगभग दस बारह तेरह परसेंट के नीचे मिल रहा है। तो किस शेयर से रिलेटेड बातें कर रहे हैं देख लेते हैं। तो ये शेयर का नाम है INDRAPRASTHA GAS LTD. Okay INDRAPRASTHA GAS LTD। अब नाम देख के मत चले जाना, क्यों? क्योंकि इससे रिलेटेड और भी बातें करने वाले हैं, आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूँ। तो देखिए काम क्या करता है, तो देखिए गैस से रिलेटेड है, तो देखिए इनके पेट्रोल पंप भी है जहाँ पर सी एन जी ए भरवाते हैं। एज वेल एज बात की जाए इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल यूजेस के लिए यहाँ पर इनकी सप्लाई आती है। और सबसे मेन बात पाइप, ये जो पाइपलाइन जारी है, मैं जैसे कि यहाँ महाराष्ट्र में एम जी एल चलता है, तो एम जी एल में क्या होता है, घर घर में लाइन बिछी हुई है, बट दिल्ली में मैंने सुना है कि बहुत ज़ोरों से इस पे काम चल रहा है और हर एक घर में ओके लाइन ऑलरेडी बिछा दी गई है, ओके और या नहीं जहाँ पर बिछी है वहाँ पर पहुँच रही है और within three to six month okay यहाँ पर ये लाइनें ज़बरदस्त बिछने वाली है, ओके और सबके घर में यहाँ सप्लाई डायरेक्टली आएंगी और सिलेंडर को मोस्टली मोस्ट प्रोबेबली ख़त्म कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर जो दिल्ली में यहाँ पर जो मेन काम ये बड़ा कर रही है तो ये कर रही है IGL INDRAPRASTHA GAS LTD। तो यहाँ पर ये शेयर आपको बढ़ता हुआ within three to six month में आपको नजर आएगा, जैसे जैसे यहाँ पर ये बढ़ती जाएगी। तो इसलिए यहाँ पर इस शेयर की तरफ थोड़ा ध्यान देना, दिल्ली के हर एक घर में पहुँचेगी। लगभग I think five to ten crore people यहाँ दिल्ली में रहते हैं, या फिर दो तीन करोड़ भी रहते होंगे, तो अगर हर एक के घर में जाएगी यहाँ पर इस तरीके से पाइपलाइन, तो सीधे सीधा बिजनेस किसके पास आएगा, INDRAPRASTHA GAS LTD। तो इस शेयर की तरफ थोड़ा ध्यान रखिएगा, काफ़ी बेहतरीन शेयर नज़र आता है। अगर हम जैसे कि SPLIT कंपनी देती है और DIVIDEND भी देती है, देखिए हर साल का DIVIDEND जो कि बढ़ते हुए मैनर में हमें नजर आ रहा है। BONUS और राइट इशू कंपनी अभी तक लेके नहीं आई, बट अगर हम यहाँ पर देख लेते हैं इस कंपनी के आ, कंपनी के बारे में, तो देखिए लार्ज कैप कंपनी है, छत्तीस हज़ार छः सौ चौरासी मतलब thirty six thousand six eighty four crore rupees का मार्केट कैपिटल है। और बात की जाए करंट प्राइस, करंट प्राइस दिखाई दिया है पाँच सौ दस रुपये पे और पिछले एक महीने से लगातार गिरता हुआ नजर आ रहा है।
बुक वैल्यू 74 है तो आरओसी ही लगभग 28.9 है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। तो अगर एमजीएल और IGL दोनों में ही टक्कर रहती है, अगर शेयर की बात की जाए, एक मुंबई का है तो एक यहाँ पर इंडिया दिल्ली का है। बट यहाँ पर अगर हम बातें करें तो ये जो IGL है, ओके, इसके पास जो ग्राफ है वो ज़्यादा है, एमजीएल का, एमजीएल न्यू है और ये काफ़ी पुराना है, तो इस पर ज़्यादा बिलीव करके आप चल सकते हैं। और अगर देखा जाए debt free, okay, company debt free है और 20 के सी ए जी आर से आपका पैसा पिछले पाँच साल से बनाती आ रही है। DIVIDEND पे आउट अच्छा है। और अगर बात की जाए कंपनी के सेल्स की ग्रोथ भी देखिए लास्ट टेन ईयर से लगभग sixteen point two four percent के हिसाब से बढ़ती जा रही है। ओके, तो कोई खराबी इस कंपनी में नज़र नहीं आ रही है। अगर हम यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स देख लेते हैं तो सेल्स देख लीजिए कंपनी के क्या सेल्स है, जो कि कंटिन्यूस बीच में हमें घटते हुए नज़र आए थे। यहाँ पर देखिए जून में थोड़ा सा आपको पता ही है क्या लॉकडाउन का पीरियड हो गया था, सितंबर में फिर दोबारा यहाँ पर पीक पकड़ा और ये दोबारा बढ़ता हुआ नज़र आएगा आपको आने वाले क्वार्टर्स में। तो आप अच्छा खासा यहाँ पर अर्न करने की कर सकते हैं। अगर यहाँ पर देखें नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट तो यहाँ पर देखिए लगभग थ्री थर्टी फाइव करोड़ रुपीज़ का नेट प्रॉफिट आपको पिछले काफ़ी क्वार्टर से आपको नजर आएगा। एक ही क्वार्टर है जहाँ पर 381 का आपको ज़्यादा प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दिया है, कहाँ पर सितंबर 29 में। उसके बाद यहाँ पर अगर देखेंगे तो उसके बाद सबसे ज़्यादा प्रॉफिट इसी क्वार्टर में होता हुआ नजर आया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस भी कंपेयर करते हैं तो ईयर ऑन ईयर बेसिस देखिए इस कंपनी ग्रोथ में ही चल रही है। यहाँ पर देखिए मार्च में क्या, मार्च मतलब हर साल में ही सबसे ज़्यादा ग्रोथ है और अभी तक यहाँ पर four nine four three crore rupees का है पिछले बारह महीने में, जो कि आपको बढ़ता हुआ साफ नज़र आ जाएगा आने वाले टाइम में। अगर बात की जाए लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट सबसे बेहतर था, बट अगर इसकी भी बात करें पिछले बारह महीने की नौ सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए का यहाँ पर, यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नजर आया। तो प्रॉफिट कंटिन्यूसली बढ़ता हुआ हमें यहाँ पर नजर आ रहा है इस कंपनी का। तो आप इस पर भरोसा करके अच्छे खासे शेयर को बाय ऑन डिप्स करके खरीद के अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। रिजर्व्स काफ़ी बेहतरीन रिजर्व्स है, five thousand sixty five crore rupees के रिजर्व्स है जो कि बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बोरोइंग की बात की जाए, बोरोइंग घटती हुई नजर आ रही है और थोड़ी सी बोरोइंग है तो ना के बराबर कह सकते हैं 85 करोड़ रुपीस की, जो ज़्यादा मायने अभी नहीं रखेगी इस तरीके की कंपनी में। अगर इन्वेस्टमेंट लगभग 951 करोड़ रुपीस की इन्वेस्टमेंट है तो 1566 करोड़ रुपीस का यहाँ पर कैश इक्विवेलेंट कंपनी के पास है। कैश फ्लो काफ़ी अच्छा है, आर ओ सी काफ़ी अच्छी है। अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात कर ले तो जैसे कि 45% की होल्डिंग प्रमोटर्स के पास है, जो कि सेम है पिछले सभी क्वार्टर में। और इसके बाद D I foreign investor, foreign investor अपनी हिस्सेदारी देखिए कंटिन्यूसली बढ़ाते हुए ही नजर आए हैं। ओके, अभी लगभग इस पिछले क्वार्टर में भी एक परसेंट के लगभग की हिस्सेदारी इन्होंने बढ़ाई है। अगर बात करें डी I S की तो डी I S भी देखिए कहीं पीछे नहीं है। एल I C की हिस्सेदारी इस कंपनी में लगभग दस परसेंट की है। ओके, इसके अलावा सारी बड़ी कंपनी कोटैक, यू टी I, यहाँ पर अलग-अलग कंपनीज मतलब बड़े-बड़े बैंक्स कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने सोलह परसेंट की हिस्सेदारी खरीद रखी है। गवर्नमेंट के पास पाँच परसेंट की हिस्सेदारी है, यहाँ पर साफ नज़र आ रही है। ओके, गवर्नमेंट कौन सी, government of N C T of Delhi. अगर बात की जाए यहाँ पर गेल, गेल के पास बाईस परसेंट की हिस्सेदारी है। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन अब साढ़े बाईस परसेंट की हिस्सेदारी है। तो इन्हीं दो, ये दो ही मेन प्रमोटर्स है। अगर पब्लिक की बात की जाए तो पब्लिक के पास केवल दस परसेंट की हिस्सेदारी है, बाकी सब हिस्सेदारी इनके बड़े-बड़े हाथों में है। तो अच्छी खासी मतलब नाइन्टी परसेंट जो होल्डिंग है वो F I S, D I S और गवर्नमेंट के पास ही है। तो इसलिए इस कंपनी की तरफ ध्यान दे सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन कंपनी हमें नज़र आती है। और आपको पता ही है किस तरीके से गेल, गेल का शेयर भी भाग रहा है, किस तरीके से एच पी सी एल भी भाग रहा है और सब बी पी सी एल भी भाग रहा है, सारे शेयर भाग ही रहे हैं। और ये शेयर भी फ्यूचर में बढ़ता हुआ भागता हुआ नजर आएगा, क्योंकि मैंने आपको बिजनेस बताई है कि ये जो बिजनेस करती है इसका पूरे दिल्ली में आई थिंक ये सब बहुत बड़े लेवल पर बिछाया जा रहा है इसकी पाइपलाइन, और ये आगे चल के काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देता हुआ आपको नजर आएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा, एज वेल एज कोई भी पोजीशन बनाने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की हेल्प जरूर ले लीजिएगा। और हमारे इस channel BOSS of INDIANSHAREBAZAAR को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और हमारी मदद करिए इस चैनल को ग्रो करने में, ताकि ये चैनल ग्रो हो सके, इस तरीके की इन्फॉर्मेशन हम आपके तक पहुंचा सके। So thank you so much, God bless.